लाउथ से एक शब्द यूज़ करते हैं will power, उसको बहुत गलत तरीके से हम लोग समझे हुए हैं। बचपन से लोगों ने कहा है will power, will power लेकर आओ, तो लगता है जैसे कोई ज़बरदस्ती की चीज़ करनी है अपने साथ और कुछ दिनों के बाद तो छूट जाती है। कितनी भी ज़बरदस्ती करिए किसी भी चीज़ के बारे में, बहुत दिन तक चलती नहीं है। असली will power कहाँ से आती है पता है? छोटी छोटी चीज़ों के साथ अपने आप के साथ खेलना। साइकिल के साथ जो करते हैं वही हमको will power के साथ करना है। आपके सामने प्लेट पर, टेबल पे खाना रखा है और उस खाने में अलग अलग चीज़ें रखी हैं। एक गुलाब जामुन रखा है, एक आइसक्रीम रखी है, चावल रखी है, सब्जी रखी है, रोटी रखी है, आलू रखा है, ढेरों खाने हैं। लेकिन अब आप समझदार हो चुके हैं और आपको पता है कि अगर मैं ये सब्जी खा लेता हूँ और ये रोटी खाता हूँ जिसमें घी नहीं पड़ी है तो मैं स्वस्थ रहूँगा। एक सिंपल सी चीज़ है, हम सब जानते हैं, लेकिन जब जीभ पानी लाती है तो लगता है थोड़ा सा खा लो, फिर थोड़ा सा और खा लो। तो इस तरीके से हम अपने अंदर की जो विल है उसको कमज़ोर कर देते हैं। जैसे ही हम अपने पांचों इंद्रियों को अलाउ करते हैं, बच्चों की तरह के जो करना है कर लो, हम नहीं अपने आप को छुट्टी दे देते हैं, बोलते हैं हॉलीडे चल रहा है, अभी शादी का टाइम है, खा लो जो मर्ज़ी है। खाने के साथ तो हम ये करते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ हम अपने शब्दों के साथ भी करते हैं। जब हम किसी के बारे में कुछ सोचते हैं, किसी के बारे में कुछ बोलते हैं, किसी के बारे में कुछ समझने की कोशिश करते हैं, वहाँ पर भी हमारी पांचों इंद्रियाँ हमको पकड़कर कहीं दूर, कहीं गलत जगह ले जाती हैं। आपने किसी के बारे में कुछ सोचा, और जब मैं किसी बोल रहा हूँ तो आपका पड़ोसी, आपके माता-पिता, आपके भाई-बहन, बेटा, कस्टमर्स, कोई भी हो सकता है। लेकिन वो पड़ोसी पता है कौन है? वो आपकी दुनिया है, आपके आसपास की दुनिया। और जब आपके आसपास की दुनिया को आप गलत समझेंगे, और गलत समझेंगे ही क्योंकि आपकी इंद्रियों ने आपको समझाया है, आपके साइलेंस ने नहीं समझाया है। साइलेंस बहुत ताकतवर होता है और साइलेंस बहुत सही होता है, लेकिन हम साइलेंस के साथ रहना तो सीखें। उसी लिए आपको छोटी-छोटी चीज़ों में will power use करना है। जब आप सोने के समय को खेलते हैं कि मैं थोड़ा जल्दी उठ जाऊं, देखूं कैसा मेरा mind काम करता है। जब मैं खाने के ऊपर अपने ज़ुबान के खाने के हिसाब से ना खाकर केवल अचार या कोई स्वादिष्ट मीठा या कोई ऐसा भोजन जिसको खाते ही हमारा नींद आना शुरू हो जाती है, हमारी इंद्रियां बहना शुरू हो जाती हैं, उसके साथ हम खेलते हैं और बोलते हैं, नहीं नहीं आज हम हेल्दी खाना खाएंगे। तो धीमे धीमे हमारा स्वाद तो डेवलप होता है उस हेल्दी खाने का, लेकिन उससे भी कहीं ज़्यादा हमारा will power develop होता है। यही will power use कर सकते हैं डेवलप करने के लिए जब हम विचारों के साथ सिलेक्शन करते हैं। जैसे आप सब्जी के साथ सिलेक्शन करते हैं कि ये हरी सब्ज़ी है, इसको खाना चाहिए और इसको नहीं खाना चाहिए, ये ऑयली सब्ज़ी नहीं खाना चाहिए। ऐसे ही जब आप अपने मन में कोई विचार लेकर आ रहे हैं कि सामने वाले ने मुझे धोखा दिया तो ये ख़राब आदमी है, तो वो जो विचार है उसके साथ आप थोड़ा सा ट्रांसफ़र कर दीजिए, खुद को शिफ्टिंग कर दीजिए। आप ये कह दीजिए, जो फैक्ट होता है वो कहिए कि सामने वाले ने मेरे साथ ये एक्टिविटी की, जिसको आप धोखा बोल रहे हैं, जिसको बोल रहे हैं कि वो ख़राब आदमी है, उसको बोलिए कि उस आदमी ने मेरे साथ ये एक्टिविटी की, या कहना चाहिए उस आदमी और मेरे के बीच में ये एक्टिविटी हुई, जैसे बारिश गिरी। लेकिन हम लोग क्या कहते हैं, भगवान ने हमारे पर बारिश गिराई है, और हम सब शब्दों का यूज़ करते हैं भगवान को ब्लेम करने के लिए, और वहीं पर कन्फ्यूजन आता है। Will power वहीं पर कमज़ोर हो जाती है जहाँ पर कन्फ्यूजन होता है, बिकॉज हमारा mind समझ नहीं पाता क्या कर रहा है, क्या है दुनिया, और जब नहीं समझ पाता तो वो कमज़ोर हो जाता है।